इस tutorial में हम लोग binder में addon कैसे install करते हैं यह देखेंगे पहले हम लोग किसी भी किसी भी एक addon को google से download करते हूं मैं इस tutorial में uv square इस addon को download करेंगे यहां से uv square addons download यह लिखने के बाद यह link पे आपको click करना है next यहां से क्या करना है आपको मैंने यह file पहले भी download कर चुकी हूं तो इसलिए मैं download नहीं करूंगा यह file को आपको download just download click करना है next आप लोग जिस path में मतलग यहां पे इसकी path basically हम लोग जब software install करते हैं तो c drive में install करते है c drive to program file वहां पे आपको ढूनना है जिस path पर आपकी यह blender file है मेरा यहां पे 392 and 79 and 80 सारे जो blender यहां पे हैं तो इस इसमें आना है next 2.92 next script next add-on next यहां पे सारे add-on को paste करना है next इस file को हम लोग extract करेंगे move care के मैं इसे desktop में ले ली थी हूं यहां पे इस file है next इसे extract करना है यहां से extract हिया yes to all next इस path में मतलब blender version next 2.92 script add-on इसमें simply drag and drop करना है मेरा पहले से है इसे replace करूँगा next अगर आप other version में इस install करना चाहते हैं तो यहां से क्या करना है यहां से यह है 2.79 next add-on यहां से script add-ons इसमें और 80 में भी same है यहां से script add-ons next इस folder में और एक तरीका है blender add-on install करने के लिए यहां से file user preference यह add-on के लिए next यहां से 1234 fold number जो options है add-on यहां से install add-on from file इसे click करना है next desktop आपकी location जहां पे आपकी add-on की जो file है यह जीस folder में है उसकी location यहां से हम लोग desktop यहां से is zip file को double click करतेंगे यहां से install इस तरह से आप यहां से add-on को search uv यहां पे uv यह add-on मेरा चला है इस तरह से same 80 और 92 में भी same है file लेकिन इसकी options है यहां पे edit edit to preference edit preference यहां से preference add-on यहां पे install करने के लिए यह install next desktop next यहां से यह file इसे install करना है मेरा पहले से ही है इसलिए यह error दिखा रहा है तो आगर हम लोग इसे delete कर देते हैं पहले इसे close कर देती हूं next uv square master delete कर देता हूं आभी हम लोग फिर से इसे install करेंगे file sorry edit preference next add-on desktop यह अभी install हो गया है पहले की तरह error नहीं दिखा रहा है इसे अभी टिक कर लेना है next save preference इस तरह से आप किसी भी add-on install कर सकते हैं next 9-2 में आते हैं 9-2 edit user preference यहां से add-on next यहां से save install मेरा पहले से install है install नहीं करूंगा यहां से install next desktop जहां पे आपकी add-on file है उससे next install add-on यह करने के बाद same यहां से हम लोग किसी भी add-on को on करके इस तरह से on करके यहां से save user setting इससे क्लिक करना है